एक्स आर्मी जवान का बेटा, एक पिता जो एनएसजी कमांडो भी रह चुका है, उसका 20 साल का बेटा उसके अंदर इतनी नफरत पनपती है कि वो नफरत एक शैतान का रूप ले लेती है। एक ऐसा शैतान जो तीन लोगों के खून से अपने हाथ धोता है, वो भी एक नहीं दो दो बार। यहाँ तक कि उस शैतानी खोपड़ी के अंदर कुछ इस तरीके से प्लान बन रहा था कि वो चाहता था कि पुलिस वालों को हर कदम पर हर पल बेवकूफ बनाया जा सके, इसलिए उसने अपने खून से सने कपड़े को एक दूर जंगल में फेंक आया और पुलिस वालों को बताना चाहता था कि जनाब मैं तो दौड़ने गया था, दौड़ते दौड़ते पता नहीं किसने मेरे घर वालों को मार दिया, आप देख सकते हो मेरे परिवार वालों के गला काट दिया गया है। मामला यही नहीं थमता, ये जो लड़का है 20 साल का उम्र है इसकी 20 साल, लेकिन जो इसकी कारस्तानी है उसे आप सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, क्योंकि कत्ल करने के बाद एक नहीं दो दो बार हाथ धोता है। घर के किस हिस्से में वो हाथ धोता है और इस पूरे केस में उसके हाथ धोने से कैसे वो पकड़ा गया उसके बारे में बात करेंगे। बात करेंगे एक लड़की के बारे में, क्योंकि शैतान की एक GIRLFRIEND भी है। खुद 20 साल का है शैतान, उसकी GIRLFRIEND 12वीं में पढ़ती है और इस पूरे केस में कैसे एक लड़की के चक्कर में इस 20 साल के लड़के के अंदर इतना गुस्सा भरता है कि वो चाहता है कि मैं अपनी GIRLFRIEND के लिए अपने पूरे परिवार को मार डालूं। वो कौन सी बात थी कि 20 साल के लड़के के अंदर इतना गुस्सा भर गया अपने परिवार वालों के लिए। और बात करेंगे जो अब तक हर कोई कह रहा है कि एनिवर्सरी वाले दिन क्यों चुना इस लड़के ने अपने परिवार को मारने का दिन। बता दूं आपको तो सुनिए ध्यान से। दरअसल जो एनिवर्सरी वाले दिन जो बात ये निकल के सामने आई, जो लड़का जो है वो ये चाहता था कि मैं अपने परिवार वालों को खुश देख सकूं, मरने से पहले, उनको मौत के घाट उतारने से पहले मैं उन्हें ये देख सकूं कि वो बहुत ज़्यादा खुश हैं, उनके चेहरे पे जो खुशी है उसको देखने के बाद मैं उन्हें मौत के घाट उतार दूं। ये एक शैतान ही सोच सकता है और शैतान की जो कारस्तानी है उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे कि कैसे शैतान ने हर कदम पर पुलिस को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश तो की, लेकिन वो एक एक कर सारी फेल होती हुई चली गई। क्या थी अब पर्दे के पीछे की कहानी, चलिए आपको आप सिलसिलेवार तरीके से समझाते हैं।
दिल्ली में जो ट्रिपल मर्डर हुआ उस केस में जो आरोपी है 20 साल का अर्जुन, उसके बारे में पहले आपको कुछ बता देती हूँ। दरअसल वो बॉक्सिंग खेलने का शौकीन है और दिल्ली में स्टेट लेवल की बॉक्सिंग खेल चुका है, जिसमें उसे सिल्वर मेडल भी मिला हुआ है। अब जो अर्जुन है वो लगातार अपने परिवार से नफरत करने लगा था। उसके मन में ये सारी चीज़ें घर कर गई थी कि जो उसके पिता हैं वो उन उनकी बहन को ज़्यादा प्यार करते हैं, ना कि अर्जुन को। और यही सारी चीज़ें उसे धीरे धीरे परेशान करने लगी और उसने अपनी ही बहन को, अपनी ही माँ को और अपने ही पिता को मौत के घाट उतार दिया। लेकिन कहानी थोड़ी चेंज होती है क्योंकि जब इसमें एक लड़की का एंगल आता है। दरअसल जब पुलिस इन्वेस्टिगेट करती है तो ये जो अर्जुन है, जिसकी उम्र महज 20 साल बताई जा रही है, इसके तेवर देखिए। पुलिस का कहना है कि इसको ज़रा भी अफसोस नहीं है कि इसने अपने माता-पिता और अपनी बहन का कत्ल किया। इसके चेहरे पर ज़रा भी शिकन नहीं है कि इसने ऐसी वारदात को अंजाम दिया। ये जो लड़का है ये पुलिस वालों को इंग्लिश में धमका रहा है, उनको डांट देता है। अगर पुलिस वाले कोई बात करना चाहते हैं, कुछ इन्वेस्टिगेशन के तौर पर सवाल पूछना चाहते हैं, तो ये सीधे तौर पर अंग्रेजी बोलता है और उन्हें फटकार लगा देता है। ये इसका रवैया है इस वक्त पुलिस स्टेशन में। अब बात करते हैं उस लड़की के बारे में। तो दरअसल जो लड़की है उसका डायरेक्टली इस पूरे केस में कोई लिंक नहीं है। पुलिस ने ये साफ किया है कि अभी तक कोई ऐसी जानकारी नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर पता लगा है कि उस लड़की की वजह से इसने अपने माता-पिता का कत्ल किया है। दरअसल जब जो अर्जुन है वो लगातार जो इसका रूटीन था उसके मुताबिक ये रोज़ सुबह मॉर्निंग वॉक पर जाता था और वहीं पर पार्क में ट्वेल्थ क्लास की एक लड़की से इसकी मुलाकात हो जाती है। अब दोनों की जब मुलाकात होती है तो धीरे-धीरे दोस्ती होती है, दोस्ती प्यार में तब्दील होती है और फिर जब इन दोनों का प्यार एक तरीके से बढ़ जाता है तो ये सारी बातें जो अर्जुन के पिता हैं राजेश, उनको पता लग जाती हैं और वो अर्जुन को डांटते हैं इस बात पर। वो बोलते हैं कि ये सही उम्र में नहीं है, लड़की छोटी है, तुम अभी पढ़ाई कर रहे हो, बीए में पढ़ रहे हो, सेकेंड ईयर में, अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो, जो कर रहे हो उस पर पहले ध्यान दो, ये सारी चीज़ें बेफिजूल हैं। ये पिता कहते हैं। जो लड़का है वो अपने पिता से चिढ़ने लगता है और कई बार जो राजेश हैं यानी जो अर्जुन के पिता हैं वो कई बार उस लड़की की बेइज्जती करते थे, इंसल्ट करते थे। ये सारी चीज़ें अर्जुन की कहनी है कि वो उनकी GIRLFRIEND की इंसल्ट करते थे, बार-बार बेइज्जती करते थे, वो अर्जुन को पसंद नहीं आ रहा था। और कई बार तो जो राजेश हैं वो ये कहते थे कि तेरी शादी मैं इससे नहीं कराऊंगा, ना ही होने दूंगा। और ये सारी चीज़ें जो अर्जुन है उसके लिए एक नासूर बनती जा रही थी। उसे ऐसा लग रहा था कि अब पा-, जो पानी है वो सर के ऊपर जा रहा है, मेरे पिता जो है वो मुझसे चिढ़ते हैं, वो मुझे पसंद नहीं करते, और इसीलिए वो पूरे मर्डर का प्लान बनाता है। इसके अलावा एक केस और था कि दरअसल हाल ही की बात है, अ, इनके घर के पास में एक कंस्ट्रक्शन काम चल रहा था जहाँ पर जो बिल्डिंग है वो बनाई जा रही थी और उसमें कुछ मजदूर काम कर रहे थे। और उसी सिलसिले में जो अर्जुन है उससे एक छोटी सी गलती हो जाती है जिस पर जो राजेश हैं वो घर के बाहर ही उसकी पिटाई करने लगते हैं। और पिटाई इस तरीके से करते हैं कि जो सामने मजदूर होते हैं, जो बिल्डिंग में काम कर रहे होते हैं, वो देखकर हंसने लगते हैं। और उस वक्त आप सोचिए, एक लड़का जिसको उसके पिता मार रहे हैं, उसके सिर पे पहले से ही गुस्सा सवार है और पिता उसको मार रहे हैं, बगल में जो मजदूर हैं वो काम कर रहे हैं, तो उस वक्त वो जो लड़का है वो आग बबूला हो जाता है। उसके मन में ये बात बैठ जाती है कि उसके पिता रत्ती भर उसे प्यार नहीं करते और वो ठान लेता है कि हो ना हो इनकी खुशियों में मुझे आग लगानी है, इनकी खुशियों में मुझे ग्रहण लगानी है। उसी घर का बेटा ये उस वक्त ये ठान लेता है जिनसे वो पैदा हुआ है उनके बारे में ये सोच लेता है कि अब हो ना हो मुझे इनको ख़त्म करना होगा। और फिर आप प्लानिंग सोचिए कि वो प्लानिंग कैसे करता है, क्योंकि लगातार जो इनके परिवार में जो चीज़ें चल रही थी, जो लड़की कविता थी यानी जो उनकी बेटी थी वो पढ़ने में अच्छी थी और जो पिता है वो उसको लगातार प्रेस करते थे, मोटिवेट करते थे। दूसरी तरफ जो अर्जुन है उसकी पढ़ाई में मन नहीं लगता था, हालांकि वो बॉक्सिंग खेलता था और सिल्वर मेडल लेकर आया, लेकिन पढ़ाई में मन नहीं लगता था। और जो पिताजी हैं राजेश, उनका फैमिली बैकग्राउंड जो था वो आर्मी से था, वो खुद आर्मी से थे, तो और इसीलिए वो बहुत ही स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन फॉलो करते थे और अर्जुन को भी चाहते थे कि वो ठीक उसी तरीके से रहे। लेकिन अर्जुन को ये चीज़ें रास नहीं आ रही थी और लगातार जब ये सारी चीज़ें बढ़ती गई, बहन को ज़्यादा प्यार मिलता देखा उसने, जब उसने देखा उसके पिता उसे लगातार डांट रहे हैं तो उसके मन में आया कि हो ना हो इनको मैं ख़त्म कर दूंगा। और इसीलिए एक दिसंबर को उसकी बहन का जन्मदिन था और उस दिन वो सोचता है कि अपने जो माता पिता और बहन है उनका कत्ल कर दें। लेकिन तब वो सोचता है कि बर्थडे तो बहन का है तो इसलिए खुशी का दिन बहन के लिए है, मेरे माँ बाप के लिए नहीं। और फिर इसी सिलसिले में वो तारीख चुनता है चार दिसंबर की, जब इसके माता पिता की सत्ताईसवीं सालगिरह होती है और ये सोचता है कि जो मेरे माता पिता हैं उनके लिए खुशी का दिन है और मैं इनका मर्डर करूंगा। और इससे पहले ये अपने लैपटॉप में बाकायदा सर्च करता है कि कत्ल कैसे किया जाए, कत्ल करने का सबसे आसान तरीका, और ये भी ढूंढता है कि सबूत कैसे छुपाएं। अगर मान लो मैंने घर में किसी को मार दिया तो इंटरनेट पर ये गूगल पर बतौर ये सारी चीज़ें सर्च करता है दो दिसंबर को। और सर्च करने के बाद जब इसको सारी चीज़ें पता लग जाती हैं कि हाँ इस तरह से कत्ल कर सकता हूँ, ऐसे ऐसे मैं सबूत मिटा सकता हूँ और ये सारे तिकड़म लगा के पुलिस मुझे पकड़ेगी नहीं, तब ये चार दिसंबर को पूरी प्लानिंग के तहत सुबह जल्दी उठता है। सबसे पहले ग्राउंड फ्लोर पर सो रही अपनी बहन का गला रेतता है, देखता है जो माँ है वो वॉशरूम गई हुई है, इसके बाद ऊपर जाता है अपने पिता का गला रेतता है, माँ बाहर आती है वॉशरूम से तो सीधे माँ को भी उसी तरीके से मार देता है। और ये सब करने के बाद कई तरीके से सबूत भी मिटाने की कोशिश करता है। मैं आपको पहले कुछ सबूत बता देती हूँ, फिर हम पूरा बताएंगे कि पुलिस को कहाँ कहाँ और घर में ऐसा क्या क्या मिला जो ये साबित कर सकते हैं और जो कोर्ट में इस कातिल के लिए एक अहम सुराग और गवाह के तौर पर काम करेगा। दरअसल पहले आप ये समझिए कि सबूत कैसे मिटाता है। तो सबूत मिटाने के लिए ये सब ये चुनता है कि रात में जब इसके पिताजी सो जाते हैं, इसकी माताजी सो जाती है, बहन सो जाती है, तो सोचता है सुबह जल्दी उठेगा। क्यों उठेगा? क्योंकि ये सोचता है कि जब ये किसी का कत्ल करेगा तो आवाज़ें आएंगी, लड़ाई होगी, चीख पुकार होगी, तो ये समय चुनता है सुबह का, जिस वक्त पछलारा जो वक्त कहते हैं ना, चार पाँच बजे का समय, कि जब सब सो रहे हों और गहरी नींद में हो, तब ये सोचता है कि अपने माता पिता को मारेगा और ठीक ऐसा ही प्लान करता है ताकि उनकी चीखें ना निकले और कोई सबूत ना रहे। तो बस इसीलिए पूरी प्लानिंग के तहत सुबह का वक्त चुनता है ताकि चीख ना निकले और गले पर कपड़ा रख देता है ताकि खून जो है वो बहते बहते नीचे फर्श पर ना फैले और बाकी जगह ना फैले। अब इतने सारे पैतरे आजमाने के बाद और तीन तीन कत्ल को अंजाम देने के बाद, वो भी अपने ही घर के लोगों को, इसे लगता है कि अब इसे बाकी सामान भी छुपा देना चाहिए, जैसे अपनी टी शर्ट हो गई, हथियार हो गया, और इसके लिए बाइक उठाता है और बाइक से सीधे निकल जाता है संजय वन, और वहाँ जाके सारे सबूतों को मिटाने की कोशिश करता है। अब ये बाइक पर क्यों बैठता है, कहाँ जाता है, टी शर्ट किस बैग में डालता है, और साथ ही साथ जो एफएसएल की टीम जब पहुँचती है तो कैसे कैसे वो सबूत जुटाती हैं। जिन सबूतों को इस कातिल बेटे ने छुपाने की कोशिश की वो पुलिस तक, एफएसएल टीम तक कैसे पहुँचते हैं और क्या-क्या तरकीबें इसकी सारी फेल हो जाती हैं, चाहे वो ताले वाला एंगल हो, चाहे छत का एंगल हो। अब आप वो भी समझिए, तब आप समझेंगे कि इस 20 साल के लड़के ने अपने परिवार को मारने के बाद, अपने माँ, अपने भा, माफ़ करिएगा, अपने पिता, अपनी बहन का कत्ल करने के बाद खुद को बचाने के लिए ये कैसी प्लानिंग करता है। और साथ ही साथ जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन के लिए आती है, जब पड़ोसी इकट्ठा होते हैं, तो ये घड़ियाली आंसू है, यूँ कहें मगरमच्छ के आंसू रो भी रहा होता है।
देखिए, ये जो आपको वनीता ने जो भी चीज़ें समझाई अभी आपने ध्यान से सुना भी होगा कि ये मर्डर करता है। एक 20 साल का लड़का जो ढोंग कर रहा है, एक 20 साल का लड़का जिसके दिमाग पर खून सवार है कि मैं अपने पिता को मौत के घाट उतार दूं क्योंकि पिता ने मुझे मजदूरों के सामने मारा है, मेरी GIRLFRIEND की बेइज्जती करते हैं। और ये जो गुस्सा था रह रहकर इतना बढ़ गया 20 साल के लड़के के अंदर। ये उम्र होती है पढ़ाई लिखाई करने की, ये उम्र होती है खेलकूद में अपना नाम बढ़ाने की। ये लड़का प्लान कर रहा है कि मैं कैसे अपने परिवार को मारूं। प्लान तो किया ही इसने, लेकिन अभी ध्यान से सुनिए कि आजकल की जितनी वेब सीरीज देख देख कर कैसे दिमाग घूमता है और कैसे लोग इसे सीखते हैं। कुछ इसी तरीके से जनाब ने भी, अर्जुन ने भी सीखा कि मैं मौत के घाट उतारने के बाद अपना जुर्म कैसे छुपाऊं। ये अपनी पहले बहन को मारता है, कपड़ा रखता है ताकि खून ज़्यादा बहे नहीं। पिता ऊपर सो रहे थे और जो माता जी और जो बहन है दोनों साथ में सोया करते थे। तो पहले अपनी बहन को मारने के बाद ये अपने पिता को मारने जाता है क्योंकि माता जी बाथरूम में बंद थी। दोनों के मारने के बाद ये हाथ धोता है किचन में जाकर, अच्छे तरीके से हाथ धो लेता है। फिर नीचे आके देखता है कि जो इसकी जो माता जी वो अभी बाथरूम में है। ये बाथरूम में जाता है और अपनी माँ को गला जो है उनका रेत देता है। उसके बाद ये फिर से हाथ धोता है बाथरूम के अंदर। गुस्सा इतना ज़्यादा था कि इसे जरा सा भी पछतावा नहीं हो रहा था कि ये कर क्या रहा है। इसे ये नहीं ध्यान है कि इसका भविष्य आने वाले वक्त में कैसा होगा। बस गुस्सा इतना ज़्यादा था कि वो खून को बहता हुआ देखकर खुश हो रहा था कि उसका बदला पूरा हो गया, वो भी अपने ही परिवार से, किसी और से नहीं। तेईस साल का जो उसकी जो बड़ी बहन थी पढ़ाई लिखाई में और अच्छी थी, इसका स्पोर्ट्स कोटे के तहत बीए कर रहा था दिल्ली यूनिवर्सिटी में, वहाँ पे इसका एडमिशन होता है। लेकिन बावजूद इसके जो इसके पिता थे चाहते थे कि एक अच्छी ज़िंदगी के लिए ये नौकरी की तलाश करे, अच्छी जॉब ढूंढे, उसके लिए पढ़ाई करना बेहद ज़रूरी है। लेकिन जनाब का मन तो इश्कबाजी में, इधर उधर घूमने में और इस सारी खुराफात करने में था। तो जनाब पढ़ाई लिखाई कैसे करते? और इसी सिलसिले में जनाब इतना ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं कि इसके बाद वो क्या करते हैं, प्लान बनाते हैं कि भैया पुलिस को वालों को बेवकूफ़ बनाना है। अब क्योंकि जनाब ने इतनी वेब सीरीज़ देखी हुई है, तमाम तरीके के क्राइम सीरीज़ देख देख के इनका दिमाग इतना मैच्योर हो चुका था कि चाहते थे कि जो भी कपड़ा हो उसे पहले पैक कर दो अच्छे तरीके से, उसे दूर फेंकाएंगे ताकि पुलिस वाले पहुंच ना पाए। ये इतना शातिर है कि ये चाहता था कि अगर पुलिस वाले आएंगे तो पुलिस वाले छानबीन करेंगे और देखेंगे कि दरवाजे से कौन आया, तो ये चुपचाप जाता है, छत का जो, जो छत की जो कुंडी होती है उसे खोल देता, खोल देता है, लेकिन खून के निशान उसमें लग जाते हैं। अब छत का दरवाज़ा खुल गया, नीचे आता है, सारे सामान पैक करता है और दरवा-, दो दरवाजे का जो लॉक होता है उसे खो-, खोलता है, चाबी खोलता है, उसमें भी खून के निशान रहते हैं। जनाब गाड़ी की चाबी उठाते हैं, उसमें भी हल्के से खून के निशान लग जाते हैं और बाइक के हैंडल पर भी खून के निशान रहते हैं। लेकिन जनाब ने तो दो बार हाथ धोया था, इन्हें लगा कि आ, इन्हें तो कोई पकड़ ही नहीं पाएगा, इनके हाथ साफ हो चुके हैं। डेटॉल और साबुन लगा के इन्हें, इनका मकसद था कि जुर्म तो छुपाया जा सकता है। इसके बाद ये जाते हैं संजय वन, कुछ ही दूर में इलाका है, वहां पर जाकर ये चाकू फेंकते हैं। और चाकू भी कौन सा, जिससे जो रेता गया, एक आर्मी का चाकू, शायद कह रहे हैं कि खुकरी, जो भी मीडिया रिपोर्ट्स आई हैं कि खुकरी नाम की एक चा-, चाकू जो बेहद ही बड़ी होती है और ख़तरनाक होती है, कुछ उसी तरीके से इसने अपने पूरे परिवार का खात्मा किया और छुपाने के लिए इसने संजय वन में जाकर हर एक चीज़ को ठिकाने लगा दिया। अब इसके बाद, अ, जब ये वापस घर पे आता है तो पुलिस वाले छानबीन करते हैं कि भाई ज़रा पता लगाया जा सके कि भैया हुआ कैसे। तो क्योंकि घड़ियाली आंसू ही तो बहा रहा था और लोगों को लगा भी कि देखिए बेटा रो रहा है तो कुछ ना कुछ बड़ी चीज़ वारदात हुई होगी। अब पुलिस वालों को बेवकूफ़ किस तरीके से बनाया जा सकता है, इसने किस तरीके से प्री प्लान किया था, आप ध्यान से सुनिए। दरअसल जैसा कि वनिता ने बताया कि एनिवर्सरी वाले दिन, आ, दिन इसने चुना, क्यों चुना? क्योंकि चाहता था कि इसके माता-पिता खुश दिखाई दें और जितनी खुशी है इनके चेहरे पे आ जाए, क्योंकि रात में तो उनका कत्ल करने वाला है। अब यहाँ पर इसका मकसद ये था कि एनिवर्सरी वाले दिन जो कोई भी घर पर आएगा वो देखेगा कि बेटा तो परिवार के साथ घुल मिल के रह रहा है, बेटा बहुत ज़्यादा खुश है और परिवार वालों की मदद कर रहा है। लेकिन ये एक बिल्कुल प्लान के मुताबिक था ताकि लोगों को और पुलिस को भी बेवकूफ़ बनाया जा सके कि एक इतना हंसता खेलता बेटा अपने परिवार की जान कैसे ले सकता है। तो पहली गलती उसने ये कर दी, दूसरी कि उसने आके छत का दरवाज़ा खोल दिया, तीसरी कि जहाँ पे वो दरवाज़ा का जो लॉक कर रहा था, चाबी लगा रहा था, वहाँ पे भी खून के निशान, अब बाइक पर भी खून के निशान। अब जनाब को जब पूछा जाता है कि सीसीटीवी फुटेज खंगाले जाते हैं तो पुलिस पूरी रात की सीसीटीवी फुटेज खंगालती है, कुछ दिखाई नहीं देता। पता लगता है कि साढ़े पाँच बजे जो अर्जुन है, जो बेटा है, वो बैग लेकर बाहर जा रहा है। क्यों जा रहा है, किस लिए जा रहा है, कुछ नहीं पता लगता। फिर उसको बुला-, बुलाया जाता है, बैठाया जाता है और पूछते हैं कि भैया आपके घर में हमें कोई जाता हो तो नहीं दिखाई दे रहा, ना आता हुआ दिखाई दे रहा है, आप ही निकले हो साढ़े पाँच बजे, जरा बताइए तफसील से। अब जनाब को लगता है कि जो आजकल की यंगस्टर्स को लगता है कि दो चार इंग्लिश वर्ड सीख लो तो अपना भौकाल टाइट रहेगा, तो नहीं, क्योंकि यहाँ पर ये जो लड़का था ये घबरा गया, इसने इंग्लिश में पुलिस वालों को डांटना शुरू कर दिया कि आप मुझसे ऐसे बात नहीं कर सकते, मुझे कानून पता है, ये पता है। लेकिन जब पुलिसिया तरीका जब अपनाया जाता है तो जनाब पटर पटर करके हर एक चीज़ बता देते हैं। 20 साल का अर्जुन पुलिस वालों के सामने किसी तोते की तरह अपना जुर्म कबूलता है और कहता है कि मुझे गुस्सा आ रहा था क्योंकि पिता ने कहा कि GIRLFRIEND से दोस्ती तोड़ो क्योंकि तुम्हारी शादी किसी और जगह फिक्स हो जाएगी। 20 साल के हो तुम, इतनी जल्दी है शादी करने की और तुम्हें इतना गुस्सा आ रहा है कि GIRLFRIEND से शादी नहीं हो रही है, खिलाओगे क्या उसे, ना कमाई हो रही है ना पढ़ाई हो रही है, बस परिवार को मारने की प्लानिंग चल रही है। पहली चीज। दूसरी चीज, 20 साल के अर्जुन का कहना है कि पिता ने एक बार मजदूरों के सामने उसे थप्पड़ लगा दिया था, मजदूर हंसने लगे थे, तब से उसके अंदर इतना ज़्यादा गुस्सा था अपने पापा के लिए कि वो चाहता था कि पापा को सबक सिखाना ज़रूरी है। तीसरी चीज़, क्योंकि अर्जुन जो साहब हैं 20 साल के हैं, शैतानी खोपड़ी हो चुकी है, उन्हें लग रहा था कि पिता आने वाले वक्त में प्रॉपर्टी अपनी बहन के नाम या कहें जो कविता के नाम कर देंगे, तो ये चाहता था कि लाड़ प्यार कविता को ज़्यादा मिल रहा है, मुझे कम मिल रहा है, हो सकता है मम्मी पापा आने वाले वक्त में प्रॉपर्टी बहन के नाम कर देंगे। पढ़ाई लिखाई कुछ है नहीं, कमाई धमाई भी कुछ है नहीं, लेकिन प्रॉपर्टी चाहिए, शादी करनी है और तमाम दुनिया की सुख सुविधाएं लेनी है, लेकिन खुद कुछ नहीं करना। करना यह है कि परिवार को मार डालो, और गुस्सा इतना ज़्यादा है कि गुस्सा काबू में ही नहीं रह रहा। अब आपको चलते चलते बताते हैं कि जो शातिर लड़का है, जो अर्जुन है, इसकी शैतानी खोपड़ी किस तरीके से पुलिस ने और फॉरेंसिक वालों ने इसकी पूरे प्लान को पानी पानी कर दिया, पानी फेर दिया जो कहते हैं। तो पहली चीज़, जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि किचन के सिंक में जब ये हाथ धोता है वहां से सबूत मिलते हैं, बाथरूम के सिंक में जब हाथ धोता है वहां से सबूत मिलते हैं, जो इसने जब छत का दरवाज़ा खोला वहां पे जो खून लगा था वहां से सबूत मिलता है, उसके बाद बाकायदा जो ताले चाबी पर ये जो जाकर खोलता है वहां पे सबूत मिलते हैं। ये अपने परिवार वालों को मारने के बाद अपनी टी शर्ट खोलता है और बैग के अंदर रखता है। उस टी शर्ट में जो खून के जो छींटे थे, जब ये गला रेत रहा था तो खून के फव्वारे निकलते हैं, उसके टी शर्टों पर उसके सबूत मिले हैं जो इसने जंगल में जाकर फेंक दिया था। सबूत यहीं खत्म नहीं होता, सबूत ये भी मिलता है कि गाड़ी की चाबी और गाड़ी के हैंडल में भी खून के निशान मिलते हैं। अभी खून के निशान किसके हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है यही बाइक स्टार्ट करके जाता है और तो और जंगल में जाकर इसे फेंक देता है। अब क्योंकि कोर्ट में आपको सबूत पेश करना है कि भैया देखिए संजय वन में इसी ने जाके बैग फेंका है, तो पुलिस को संजय वन वाले इलाके में साढ़े पाँच के आसपास का जो टाइम था उसमें खुद अर्जुन की फ़ोन लोकेशन भी उसी लोकेशन पर मिलती है। तो ये सारे सबूत कहीं ना कहीं सीधे तौर पर अर्जुन की ओर इशारा करते हैं कि अर्जुन एक कातिल है जो अपने प्यार के लिए, फ्री की प्रॉपर्टी के लिए, अपनी बहन को ज़्यादा प्यार मिलने के कारण चाहता था कि मैं पूरे परिवार को मार डालूं, चाहता था कि मैं अपनी बहन के बर्थडे वाले दिन बहन के साथ पूरे परिवार को मार डालूं। फिर उसे लगा कि बहन की तो कोई गलती नहीं है, गलती तो माँ-बाप ने की है। माँ-बाप को सबक सिखाने के लिए उसने तीन दिन बाद लगभग लगभग जब उनकी एनिवर्सरी थी तब खुशी वाले दिन मातम मनाने का प्लान बनाया। और प्लान कुछ इस तरीके से बनाया कि पुलिस ने लगभग लगभग 12 घंटे के अंदर उस पूरे केस पर एक झटके में सॉल्व कर कर सामने रख दिया कि भैया बच्चे हो, ऐसा चीज़ें मत करो और पढ़ाई लिखाई पे ध्यान देते तो बहुत आगे जाते, इतनी प्लानिंग और प्लॉटिंग कर ली है, थोड़ी सी पढ़ाई कर लेते तो बहुत आगे जाते। तो फिलहाल इस केस में जो भी नए अपडेट्स आएंगे हम आप तक पहुंचाते रहेंगे, तब तक देखते रहिए crime Tak.